मुम्राशील में पहली बार आरके इंटरप्राइजेस आपके लिए लाया है टूडे ब्रांड 100% नेचुरल ओयल प्योर एंड हेल्दी जो कूल्ड प्रेस ओयल मशीन में तयार किया जाता है इसके इलाबा ओर्जिनल मसाले, फ्रेस आटा, मल्टी ग्रेन आटा सब कुछ नेचुरल एफोर्टेबल प्राइस के साथ कस्टमर की डिमांड पर आखों के सामने मशीन से निकाल कर दिया जाता है आपका अपना टूडे ब्रांड असली खाएं सेहत मन्द रहें मैं इसलाब मुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाई एक बारह साल के लड़के का अपहरण कर लिया गया उसके बाद उसकी चाकू मार कर हत्या कर दिया गया फिर उसकी मा से फोन करके फिरोती के तौर पर पचीस लाक रुपे की डिमांड की गई दिल दहला देने वाला ये मामला मीरा रोड से सामने आया है हत्या के बाद से ही परिवार वालों का रोरो कर पुरा हाल है बताया जा रहा है कि जिस बारह साल के लड़के की चाकू मार कर हत्या हुई है उसका नाम मयंक है और हत्या करने वाले दोनों आरोपी जो मुख्य आरोपी है उसका नाम अफजल अंसारी है और दूसरे आरोपी का नाम इमरान शेख है बताय जा रहा है कि ये आपस में दोस्त थे दोनों को पुलिस ने गिरफतार भी कर लिया है और आपको बता दे कि मीरा रोट के शांती पार्थ की लाके में इना नहार सिंग अ 15 वर्सिय बेटे अजय और मयंक 12 वर्सिय के साथ में रहती थी हिना खुद मोरेवली के एक बार में गाना गाती थी जिससे उनके घर का खर्च चलता था हिना काम पर चली गई तभी थोड़ी देर में मयंक घर से लापता हो जाता है हलाकि काफी छान बीन की गई लेकिन मयंक का कुछ पता नहीं चला काफी देर रात गुजर जाने के बाद जो है पुलिस में इसकी शिकायत करने के लिए परिवार की लोग पहुंचे मगर मयंक के मोबाइल से मयंक के मा हीना को फोन आया 25 लाख रुपे फिरवती का मोबाइल लोकेशन के आधार पर पुलिस ने दोनों आरोपी अफजल और इम्रान ने बताया कि मयंक उसका दोस्त था और धुम्रपान करने के लिए वो लोग साथ में उसके गए थे जिसके बाद एक सूनसान जगहा पर ले जाकर मयंक को चाकू मार कर हत्या कर दी गई और उसके मा को 25 लाख रुपे के लिए फिरवती क लिए फोन किया गया वहरहाल दोनों आरोपी इम्रान और अफजल को पुलिस में गिरफ्तार कर लिया है और इस पूरे मामले की आगे जाच जारी है बेटा तुझ जहां कोई भी हाथ नहीं लगाएगा कोई भी नहीं मारेगा मेरा बच्चा एक मारा आजा मेरे पास कोई हाथ नहीं लगाएगा तुझे जो चाहिए सब मिलेगा मेरा बच्चा एक मारा आजा मेरा बच्चा दे दो गरीब की जोली में झाल झाल